दोस्तो अब इस वीडियो में हम जानेगी कि फायर्स में अकाउंट ओपन करने की क्या क्या फायद है और फायर्स में अकाउंट ओपन करने की step by step complete process क्या है तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल free of cost है account maintenance charge lifetime free रहेगा margin place और unplates भी विल्कुल free है algo trading भी completely free मिलेगी और trading view की subscription के paid features का आपको lifetime free access मिलेगा तो चली अब हम fires में demate account open करने ही complete process को step by step start करते हैं जब आप इस video की description और first pin comment में दी हुई link पर click करते हैं तो आप direct fires के space पर पहुंच जाएंगे अब यहाँ आपको अपनी email ID और mobile number डाल देना है यह time and condition के सामने के box पर click करना है आप यहाँ पर time and condition पर click करके time and condition read कर सकते हैं उसके बाद यह sign up now पर click कीजे उसके बाद आपके email ID और mobile number पर एक OTP बेजा जाएगा दोनों जगे same OTP बेजा गया है उससाई digit के OTP को यहाँ पर डाल देना है अब यहाँ आपका verification हो गया है यहाँ proceed now पर click कीजे अब identity details का यह page open हो चुका है अब यहाँ पर click करके pen card की front photo को upload कीजे यहाँ मैं continue पर click करता हूँ अब यहाँ पर आपको दो option मिलेंगे page from kra और continue manually यहाँ मैं page from kra पर click करता हूँ यहाँ आपकी pen card की पूरी details हो जाएगी यहाँ मेरिटल स्टेटस में single या merit को select कीजिए यहाँ अपनी mother का name fill कीजिए उसके बाद continue पर click कीजिए अब यहाँ अपना pen card और उसकी details check कर लेनी है और mother name फिर से fill कर देना है उसके बाद continue पर click कीजिए अब यहाँ contact information का page open हो गया है यहाँ मैं address proof के तोर पर आदार कार्ड को select कर लेता हूँ आप अपने according कोई भी proof select करके upload कर दीजिए यहाँ आप direct digiloker के तुरू भी address proof upload कर सकते हैं digiloker के तुरू आदार कार्ड upload करने के लिए अपना आदार कार्ड नमबर यहाँ इस box में fill करके next पर click कीजिए अब आपके mobile नमबर पर OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर डाल कर continue पर click करना है यहाँ मेरा आदार कार्ड digiloker के तुरू फेच कर दिया गया है अब यह address fill करना है और यहाँ अपना state select कीजिए अगर आपका permanent address कहीं और का है तो यहाँ इस box पर click कीजिए और अगर आप इंडिया के बार भी text पर करते हैं तो इस box पर click कीजिए अगर आपका permanent address और उपर की तरफ fill किया हुआ address M है तो इस box को ऐसे ही खाली छोड़ दीजिए अगर आप इंडिया के बार text पर नहीं करते हैं तो इस option को भी खाली छोड़ दीजिए उसके बाद continue पर click कीजिए अभी आपको bank and segment की details fill करनी है यह IFSC code, bank account number, bank का नाम, branch, bank का address और MICR code fill कीजिए उसके बाद आपका saving या current जो भी account है उसे select कीजिए अगर आपने उपर की पूरी information correct fill की है तो यह इस box पर click कीजिए अभी आपको commodity, currency, equity and future and options और mutual funds, जो भी segment active करना है उस पर tick mark कीजिए जिसे active नहीं करना है उस पर tick mark खटा दीजिए अभी या financial proof के तोर पर latest six month का bank statement, latest holding statement या latest ITR copy में से किसी भी एक को select करके कर दिया है, अब continue पर click करना है अब या additional information fill करनी है या आपको अपना occupation wave size select करना है या अपनी annual income select करनी है या commodity category select कीजिए मैं या others का option select रखूँगा अगर आप politically exposed person है तो इस box पर tick mark कीजिए वरना इस box को खाली चोड़ दीजिए अब या आपसे पूछा जा रहा है आप contract note को digitally mail पर लेना चाते हो या physically अपने address पर अगर आप physically contract note चाते हो तो आपको पर contract mail के 200 रुपे देने होंगे मैं या digitally mail पर ही contract note को लेना चाहूंगा अब याँ पर इन सभी option को read कर लीजिए अगर आप इन सभी option से सहमत हो तब इस box पर tick mark कीजिए अगर आप other supporting documents upload करना चाते हो तो कर सकते हो मैं इसे इसे खाली छोड़ देता हूं उसके बाद continue पर click करता हूं अब या nomination and declaration की details फिल करनी है अगर आप किसी को अपना nominee बनाना चाते हो तो इस option पर click कीजिए अगर आप किसी को nominee नहीं बनाना चाते हो तो second option को select करके continue पर click कीजिए अब याँ आपको live selfie verification करना है आपको याँ पहले instruction पढ़ लेनी है याँ पर जो भी OTP लिखाएगा उस OTP को आप किसी page पर अच्छे से लिख करके selfie लेनी है selfie लेने के लिए याँ पर click कीजिए अब याँ camera को allow कर देना है और आपको ऐसे page या phone में उस दिये गए OTP को लिख करके एक selfie लेनी है या continue पर click कीजिए उसके बाद या camera स्टार्ट हो जाएगा आपका face और OTP clear दिखना चाहिए उसके बाद या capture के option पर click कीजिए अब याँ आपको अपनी latest photo और signature अप्लोड करके continue पर click कर देना है उसके बाद आपने जो भी details फिल कीए उसको review करना है या last में पुछा गया कि क्या आपको sales executive चाहिए तो याँ आपर yes को select कर लिजिए उसके बाद proceed to assign पर click कीजिए अब आप या starting page में आ जाओगे अभी आपना status check करने के लिए login पर click कीजिए अभी आपको फिर से अपना mobile number या email id डाल कर send OTP पर click करना है या आपको OTP डाल देना है या इन दोनो box पर tick mark करके proceed to assign पर click करना है या आपको इस box पर tick mark करना है और या अपना अधार card number डाल कर send OTP पर click करना है उसके बाद आपके अधार card में जुड़े mobile number या email id पर एक OTP बेज़े जाएगा उस OTP को या डाल कर verify OTP पर click करना है उसके बाद sign successfully का notifications होगा दोस्तो चोईस कंटे में आपके पास confirmation का mail आजाएगा अगर बीच में कोई public holiday है तो वो holiday 24 hours में count नहीं होगा अगर किसी कारण से आपके application को hold किया गया है तो उस detail को फिर से fill करके submit कर दीजिए दोस्तो 24 hours में आपकी mail id पर आपकी client id बेज़ दी जाएगी उसके बाद आपका account activate हो जाएगा account active होने के बाद आपको fires.in पर जाना है वहाँ fires.web पर क्लिक करना है उसके बाद client id डाल कर continue पर क्लिक करना है या अपना pen card number या birthday year डालना है उसके बाद इस box पर क्लिक करना है और send OTP पर क्लिक करना है अब आपकी mail id और mobile पर OTP आएगा उस OTP को डाल कर confirm OTP पर क्लिक करना है अब या आपको अपना password create कर लेना है पासवर्ड में ये सभी चीज़े सामिल होनी चीए उसके बाद फिर से password डाल कर confirm करके submit पर क्लिक करना है अब आपको 4 digit का कोई भी एक pin create कर लेना है और confirm pin पर क्लिक कर देना है और फिर 4 digit का pin डाल कर sign in कर देना है तो दोस्तो अब आपका Fires का account ready है अब आप fund aid करके direct trade कर सकते हैं आप Fires का mobile AB Play Store से install कर सकते हैं तो दोस्तो ये ता Fires में account open करने है complete video I hope आपको वीडियो में दीगी जानकरी helpful लगी होगी